कॉलकता में लेडी डॉक्टर के रेप और मर्डर का केस पूरे देश में चर्चा का विशेह बना हुआ है मामले की गंबिरता को देखते हुए CBI ने इसे अपने हाथ में ले लिया हैवानियत के इस मामले में परत दर परत कई खुला से हो रहे अब पोस्ट मार्टम रिपोर्ट के अधार पर एक डॉक्टर ने दावा किया है कि इस जुर्म में एक से जादा आरोपी शामिल है अखिल भारतिये सरकारी डॉक्टर संकेत रिक्त महा सचीब डॉक्टर सुवर्ण गोस्वामी के मुताबिक उन्होंने पोस्ट मार्टम रिपोर्ट पड़ी है पी-एम रिपोर्ट में इस बात का उलेक है कि महिला डॉक्टर के प्राइवेट पार्ट से 151 ग्राम लिक्विड मिला है डॉक्टर गोस्वामी का दावा है कि इतनी ज़्यादा मात्रा किसी एक सक्ष की नहीं हो सकती डॉक्टर का दावा है कि रिपोर्ट से इस जगन्या प्राइद में कई लोगों के शामिल होने का संकेत मिलता है महिला डॉक्टर के शरीर पर जिस प्रकार की चोट मिली है और जितनी ताकत उस पर हमला करने में लगाई गई है यह किसी एक व्यक्ति का काम नहीं हो सकता कही गई है तर असल रेप और मर्डर के इस मामले की जाच सुड़ू से सवालों के घेरे में है प्रदर्शन कारी डॉक्टरों का आरोप है कि इतनी बड़ी घटना के बाद भी सेमिनार हॉल को खुला रखा गया इसके पीछे तर्क दिया जा रहा है कि वहां रिपेरिंग का काम होना था लेकिन रिपेरिंग का काम सेमिनार हॉल के बगल के कमरे में होना था सेमिनार हॉल के अंदर सी सी टीवी कैमरा भी नहीं था ये एक तरह की लाप्रवाही है हरताली डॉक्टरों ने सेमिनार हॉल के सामने निर्मान कारे पर भी सवाल खड़े किये हैं झाल झाल